सब्सक्राइब के लिए एक स्पेशल वीडियो लेके मैं आ चुका हूँ बहुत दिन से कमेंट सेक्शन में मुझे एकने कमेंट पढ़ने मिल रहे थी कि भाई मोबाईल लाइट्स्रीमर के लिए आप वीडियो नहीं बना रहे हो बेस्ट लाइट्स्रीमिंग एप कौन सा है एंड्रोइड के लिए वो बता और ये बता तो कुल मिलाके मोबाईल से लाइट्स्रीम करने वाले काफी परिशान थे तो फाइनली मैं आच चुका हूँ मोबाईल लाइट्स्रीमर के लिए एक स्पेशल वीडियो लेके ये वीडियो में आप लोग बताने वाला हूँ कि आपके पास PC नहीं है और आप मोबाईल से एकदम प्रोफेशनल लेवल की लाइट्स्रीम करना चाहते हो अपने गेमपले की विट ओवरले विट एलर्ट्स और एकदम मस्ट लाइट्स्रीम तो आप कैसे कर सकते हो अब जो एप की मैं बात करने वाला हूँ इस वीडियो मे वो एप के बारे में आप लोगो पहले से पता होगा अगर आप लोग मोबल से लाइट्स्रीम करते हो तो और या फिर आप अगर इस चैनल के ओल्ड सब्सक्राइबर हो तो एप का पूरा एकदम डीटेल में टुटोरियल नहीं देने वाला हूँ है बस मैं आपको उस एप म जिनके ओपर मैंने वीडियो नहीं बनाई हैं और काफी इंट्रेस्टिंग इंट्रेस्टिंग फीचर्स एडवें इस लाइफ स््ट्रीमिंग एप में मोबाइल लाइफ स्ट्रीमर्च के लिए तो वह मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाला हूँ हूँ तो चल करता हूं काफी बट वहाँ पे भी आप टिम लुँझ कर सकते हैं और वहां पर अगर आपको मुझसे कुछ पूछ ना है या मेरे साथ चिल करना तो वहां पे आप लोग जेट कर सकते और नाम एक्सपोजर होता है यहां पर टच कर लेना है उसके बाद आप landscape mode में अपने mobile को पकड़ सकते हो यहां पर portrait और landscape दो option दिखाई दिखाई दिता है जहां पर हम लोग landscape पर touch करेंगे और उसके बाद अब यहां पर आप लोग adjust कर सकते हो कि आपका gameplay वाला screen कहां दिखाई देना चाहिए आपकी livestream पर आप चाहते हो नीचे तो आप नीचे adjust कर सकते हो आप चाहते हो ऊपर तो आप ऊपर adjust कर सकते हो और नीचे वाली space में हम लोग अपना overlay add कर सकते हैं उसके लिए उपर right hand side में आपको plus icon दिखाई देगा वहाँ पर आपको touch करना है यहाँ पर touch करने के बाद में आपको काफी साइर options दिखाई देगे पहला option जसे चैट वाला तो अगर आपको अपनी livestream पर chat दिखाना है तो वहाँ पर आप लोग touch कर सकते हो और आपको अपनी की screen पे जैसी भी chat दिखाना है वैसे आप दिखा सकते हो यहाँ पे आप लोग style वगेरे भी change कर सकते हो जैसी भी style में आपको chat दिखाना है वो आप select कर लो, font select कर लो, color select कर लो उसके बाद आप सेव पे टच कर दो उसके बाद आपको कुछ ऐसी window दिखाई देगी इस window को आप कहीं पे भी अपने screen में adjust कर सकते हो और वैसी chat आपके live stream पे दिखाई देगी अभी के लिए मैं इस chat को यहाँ से हटा देता हूं मुझे यहाँ पे chat होगे रहे नहीं add करना है उसके बाद में हम लोग फिर से plus icon पे touch करते हैं और plus icon पे touch करने के बाद में यहाँ पे अभी option देख रहे हो वह है image वाला option तो यहाँ पे image वाले option को use करके हम लोग अपने live stream पे overlay add कर सकते हैं और इस overlay को आप लोग JPEG या फिर PNG या फिर GIF format में आप लोग बना के अपने phone में रख सकते हो और उसको use कर सकते हो अब यहाँ पे मैंने आप लोग देख सकते हो मैंने एक overlay पर touch करने के बाद में यहाँ पर जो second option है web वाला उसके बारे में आपको बताता हूँ तो web option पर touch करके आप लोग यहाँ पर stream labs या फिर stream elements की link add कर सकते हो अपने alert box के लिए यहाँ पर मैंने stream labs की alert box की link add कर दी है और अगर आपको नहीं पता कि stream labs की या फिर stream elements की alert box का link का मिलत है तो इसके उपर आप लोग अलग से video देख सकते हो YouTube पे उसके बारे में मैं इस video में नहीं बताने वाला हूँ ठीक है तो यहाँ पर नीचे आप लोग option देखोगे तो show the web source at the top of the screen during the live stream option इसको आप लोग on रखोगे तो जो भी alerts होगे रहाएगा subscriber alerts super chat alert वो आपको भी दिख कर करके इसको zoom out कर सकता हूँ यहाँ पर करता हूँ 50% पर रखो इसको और उसके बाद यहाँ पर इस alert box को ऊपर यहाँ पर adjust कर दूँगा आपको जहां adjust कर सकते हो यहाँ पर हमारा alert box जो है वो add हो चुका है अगर मैं आपको alerts send करके दिखा हो तो यहाँ पर आप लोग देख avatars दिखाई देंगे इनमें से कोई भी avatar आप लोग select कर सकते हो अपनी live stream पर add करने के लिए जैसे मैंने इसको select कर लिए और यहाँ पर save wallet option पर touch कर दूँगा उसके आप लोग देख सकते हो यह avatar यहाँ पर आ चुका है अब इसको आप लोग adjust कर सकते हो अपनी screen में बड़ा करके जहाँ पर भी आपको रखना है अपनी live stream की screen पर तो यहाँ पर मैं corner में right hand side पर रख दूँगा इसकी खास बात यह है कि आप जब तक बात करोगे तब तक यह मुह लाएगा जब आप चूप रहोगे अपनी live stream पर तो इसका मुह लाना जो है वह बंद हो जाएगा ठीक उसके बाद नीचे यहां पर motions का option दिखाई देगा आप लोगगे नीचे mostons क में दिखाई देङ यहां पर आप लोग टच कर सकते हो motions के option पर तच करनेगे बाद मेंşekkür disabled फे और speaking disabled वाले पर OFF कर दूँगा यहां पर off करने के बाद हम simply यहां पर done पर click कर देंगे इतना कर दिया हम लोग ने उसके बाद हमको simply यहां पर screen वाला जो option है उसके उपर फिर से touch कर लेना है उसके बाद वापस से हम लोग यहां पर टच करके देखेंगे तो अब यह मुह ही ला रहा है बट यह में फोन जिस पर आप गेम खेल रहे और live stream कर रहे हो उसको चोड़के अगर आपके पास एक extra phone है तो आप उसको use कर सकते हो as a remote control अपनी live stream को control करने के लिए कैसे मैं आप लोगों को दिखा देता हूं यहां पर practically तो सबसे पहले आपका जो main phone है जिस पर आप लोग live stream करते हो उस phone में आपको prism live studio में उपर three dots पर यहां पर touch करना है और touch करने का यहां पर नीचे scroll करो remote control connection का एक option मिलेगा वहां पर touch करो एक QR code आपके सामने दिखा ही देगा इस QR code को हम लोग अपने extra phone में prism live studio app open करके scan करेंगे यहां पर मेरा extra phone मैंने हाथ में ले लिया है और यहां पर अब आप लोग अपनी live stream को अपने दूसरे वाले phone से control कर सकते हो अपनी volume को कम जादा कर सकते हो अपनी live stream को on करने के लिए go live वाली बटन वहां से press कर सकते हो live stream को end करने के लिए end live stream कर सकते हो और mic on off कर सकते हो काफी सारी चीज़े आप लोग कर सकते हो तो वो चीज़ आप लोग फुद explore करके देख सकते हो अब सारा वरले वगेरे setup करने के बाद में हम लोग यहां पर यहां पर यहां पर टच कर सकते हैं यहां पर आप लोग अपना live stream का title description एड़ कर सकते हो यहां प यहां पर टच करके आप लोग thumbnail upload कर सकते हो अपने live stream के लिए उसके बाद में यहां पर जो option है active and schedule live वाला यहां पर टच करके आप लोग अपनी कोई भी schedule लगर live stream है तो उसको आप लोग यहां पर उस पर directly live जा सकते हो नीचे आप लोग पब्लिक प्राइविट या लिस्ट टच करोगे live जाने के लिए तो आपके सामने यह option आएगा यहां पर आप लोग yes no जो भी अपनी साब से करना है वो आप कर सकते हो अगर आपको live stream सेफ करना अपने mobile में भी तो आप yes कर सकते हो यहां पर yes आप जैसी करोगे आपके सामने ऐसा pop-up आएगा यहां पर start no जैसे क coming back soon या फिर thanks for watching the live stream यह सारी scene आप लोग दिखा सकते अपने live stream पे वो दिखाने के लिए आपको यह hide broadcasting screen वाला जो option है इसको on करना पड़ेगा इसको आप लोग जैसी on करोगे तो आपके live stream पे यह stream starting soon वाली जो scene है यह दिखाई देगा इसको आप लोग जैसी off कर दोगे तो जो भी आप करोगे वो दिखाई देगा आपके live stream पे मतलग इसको off करने के बाद में आपकी mobile screen दिखाई देगी आपके live stream पे तो बस यहां पर हमने सारी सेटिंग कर ली है अब मैं आप लोग को अपने live stream का एक छोटा सा clip दिखा जेता हूँ कि इसको यूज करके आप लोग सब हमारे उसी हेडफोन से हमारे येरफोन से आरा है अब आपको अपको अलर्ट करेंगे कोई सब्सक्राइब करेगा तो वो कैसा दिखाई देगा तो यहां पर अभी आप लोग दिख सकते हो कुछ इस प्रकार से यहां पर हमको super chat अलर्ट भी दिखाई देगा और अगर हम लाइव स्ट्रीम को अजया है आपको अपको आपको अपर टॉट करो गया उसके आपक एतना काम कर लोगे आपकी जो लाइव स्ट्रीम है वो एंड हो जाएगी तो मैं उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आप लोगों पसंद आई होगी, वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पे नहीं हो चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो का मुलोग यहाँ पर इंड करते हैं, मैं मिलता हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में तब तक कि लिए बाइ बाइ आम बिगिनिंग तु पिलिग लाइक रैपकॉर्ड रैपकॉर्ड